जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Anokha Andazz में। तो इस वीडियो में हम लोग एक Theory के बारे में पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है Circular Cumulative Causation theory. ये Theory दिया था Gunnar Myrdal ने। तो Gunnar Myrdal एक Swedish economist है जिन्होंने एक Theory Proposed किया था 1956 में और इस Theory का नाम है Circular Cumulative Causation theory. ठीक है, तो अब हम लोग आगे जानते हैं कि इस Theory में उन्होंने क्या बताया और किस चीज़ के बारे में ये Theory है। Theory की तरफ मूव करने से पहले हम लोग कुछ की फीचर्स देख लेते हैं कि Theory में हम लोग क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग तो क्यूमुल-, Circular Cumulative Causation का जो मतलब है वो समझेंगे कि ये होता क्या है। इसके अलावा इसमें हम लोग backwash effect को देखेंगे, spread out effect को देखेंगे और फोर स्टेजेस देखेंगे कि जो Myrdal ने अपने इस Theory में दिया है। तो चार मेन की फीचर्स है जो इस Theory में हम लोगों को देखना है। सबसे पहला क्या है, तो क्यूमुलेटिव कॉसेशन का हमें इंट्रोडक्शन देखना है, backwash effect, spread out effect और फोर वेज देखना है या फोर स्टेजेस देखना है जो Myrdal ने अपनी Theory में बताया है। तो चलिए अब Theory की तरफ मूव करते हैं। सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि क्यूमुलेटिव कॉसेशन होता क्या है। तो देखिए, the events are interdependent to each other. Effect in one event is caused by a change in other event. It completed a cycle. This is called cumulative causation. जैसे हम लोग कोई एक ग्रोथ सेंटर लेते हैं, सपोज यहाँ एक ग्रोथ सेंटर है और यहाँ एक ग्रोथ सेंटर है, ऐसे करके हम लोग चार ग्रोथ सेंटर लिए हैं और ये ग्रोथ सेंटर जो है इंटरडिपेंडेंट है, ये यानी कि आपस में ये दोनों इंटरलिंकेज पे है। अगर हम लोग देखेंगे कि किसी एक भी इवेंट में हम लोग कोई चेंज करते हैं तो धीरे-धीरे देखेंगे कि बाकी सारे जो हमारे ग्रोथ सेंटर है उनमें भी वही चेंज हम लोग को यहाँ पर ऑब्जर्व होगा। तो ऐसे करके एक कंप्लीट साई-, साइकिल फॉर्म होता है जिसको हम लोग क्यूमुलेटिव कॉसेशन बोलते हैं। Myrdal gave theory of cumulative causation based on the observation of Western countries development. ये जो Theory Proposed हुआ है ये वेस्टर्न कंट्रीज़ के डेवलपमेंट की को देखते हुए प्रपोज किया गया है। Western countries develop service sector economy from subsistence agriculture economy. तो ज़्यादातर जो वेस्टर्न कंट्रीज़ है वहाँ पर जो डेवलपमेंट होता है सर्विस सेक्टर में वो सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर इकोनॉमी की वजह से होता है। As per Myrdal, due to locational advantage, some growth center grows faster. These growth center work as a suction pump. It provides a better return to the investor. Here is sunk. देखिए यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि जैसे Myrdal जो है वो लोकेशनल एडवांटेज को देखते हुए बताते हैं कि जैसे जैसे ग्रोथ सेंटर बढ़ेगा वो उसका एक मेन रीज़न क्या है कि वो वहाँ का लोकेशन कैसा है, और जैसे जैसे ग्रोथ सेंटर जो बढ़ने लगता है तो वो एक सक्शन पंप की तरह काम करता है और ये एक बेटर रिटर्न देता है इन्वेस्टर को। जैसे कौन-कौन सा रिटर्न देता है उसको हम लोग अभी देखते हैं।
Capital and best raw materials from surrounding location. तो सबसे पहला जो काम वो वहाँ पर मिलता है हम लोगों को वो है कैपिटल और रॉ मटेरियल्स, जो कि किसी भी ग्रोथ सेंटर का डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़्यादा नेसेसरी होता है। बेटर जॉब अपॉर्चुनिटीज़ मिलता है हम लोग को, बेटर जॉब अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगा जिसके वजह से जो कैपेबल लोग हैं यानी कि बेस्ट ब्रेन जो है वो वहाँ पर आते हैं और हम लोग को बेस्ट प्रोफेशनल जो है वो मिलता है सराउंडिंग लोकेशन से। It provide better services such as schooling, hospital and communication as compared to surrounding location. Hence it sucks the best element from surrounding. तो हम लोग को यहाँ पर देखने को मिलेगा capital, raw material, better job opportunity, schooling, hospital, communication, ये सारे जितने भी एलिमेंट्स हैं एक ग्रोथ सेंटर अपने तरफ खींचता है। अब हम लोग जैसे जैसे देखते हैं कि ग्रोथ सेंटर जो है वो डेवलप हो रहा है, ग्रो कर रहा है, तो सराउंडिंग में हम लोग को कोई भी resource, brain, capital, raw material, कोई भी चीज़ सराउंडिंग लोकेशन में जो है वो अवेलेबल नहीं होगा। इसके वजह से हम लोग क्या चीज़ का इंक्रीमेंट देखेंगे तो as it offer economies to scale, economy जो है वो बूस्ट करने लगेगा। Agglomeration factor further decrease and the cost of production in the growth centre. जैसे जैसे डेवलपमेंट होगा तो हम लोग देखेंगे कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है ग्रोथ सेंटर में वो डिक्रीज होने लगेगा, लो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट होने लगेगा और एग्लोमरेशन फैक्टर्स बूस्ट करेंगे यहाँ पर। अब हम लोग देखते हैं कि backwash effect क्या होता है। तो pulling of all dynamic elements to the growth centre from surrounding location is called backwash effect. हम लोग जितने भी डायनेमिक एलिमेंट्स हैं ग्रोथ सेंटर की तरफ जब वो आने लगते हैं तो उसको हम लोग backwash effect के नाम से जानते हैं। डायग्राम की मदद से समझते हैं। अब जैसे हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि बीच में यहाँ पर एक ग्रोथ सेंटर है और ये आसपास का जो है ये सराउंडिंग एरिया है, तो जो हमारा जितना भी सब चीज़ें हैं वो यहाँ पर से अंदर आने लगती है, जैसे रॉ मटेरियल हो गया, इंडस्ट्रीज़ हो गया, या फिर हम लोग को बेटर इकोनॉमी मिलने लगता है। बहुत सारी जो चीज़ें हैं वो यहाँ पर अवेलेबल होते हैं, यानी कि जितने भी डायनेमिक एलिमेंट्स हैं वो ग्रोथ सेंटर की तरफ खींचे चले आते हैं। हम लोग यहाँ पर बहुत सारी चीज़ों को देखेंगे, वही सारी चीज़ जैसे ही यहाँ पर एंटर करते हैं तो ये एक backwash effect के रूप में जाना जाता है। इसी के साथ साथ एक और कॉन्सेप्ट आता है स्प्रेड इफेक्ट का। तो स्प्रेड इफेक्ट क्या होता है? During the time the growth centre और big cities begin to decrease due to pollution and congestion. अब देखिए जैसे जैसे हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि backwash effect हो रहा है, यानी कि जितने भी डायनेमिक एलिमेंट्स हैं वो ग्रोथ सेंटर की तरफ खींचे चले आ रहे हैं, तो पॉल्यू पॉपुलेशन जो है उस एरिया का बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, तो जिसकी वजह से हम लोग को कंजेशन देखने को मिलेगा, पॉल्यूशन देखने को मिलेगा। तो लोग क्या करेंगे, अब वहाँ से हटने लगेंगे, यानी कि स्प्रेड आउट करने लगेंगे।
It leads to pulling out the resources from big cities and there is a spread of development of the surrounding region around this growth center. This effect is called as the spread effect. तो अब जब वहाँ पर एरिया जो है ये कंजेस्टेड होने लगा, पॉल्यूशन पॉपुलेशन यहाँ पर बढ़ने लगा, जिसकी वजह से क्या होगा, यहाँ के जो पीपल थे वो अब मूव आउट करने लगेंगे, यानी कि यहाँ से निकल के वो लोग बाहर के एरियाज़ में शिफ्ट होने लगेंगे, जिसकी वजह से बाहर का जो सराउंडिंग एरिया है वहाँ पर हम लोग को डेवलपमेंट देखने को मिलेगा और इसी फिनोमिना को हम लोग स्प्रेड इफेक्ट के नाम से जानते हैं। यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि ग्रोथ सेंटर है और ये सराउंडिंग पेरीफेरी का एरिया है हमारा। तो यहाँ पर जब कंजेशन, पॉल्यूशन, ये सब पॉपुलेशन बढ़ने लगेगा तो यहाँ का जो रिच पीपल है या फिर जो भी मर्चेंट ग्रुप है या इंडस्ट्री सेटलमेंट वाले पीपल है वो यहाँ से शिफ्ट करके सराउंडिंग एरिया यानी कि पेरीफेरी में यहाँ पर बसने लगेंगे, जिसकी वजह से क्या होगा, अब ये आसपास का जो एरिया है ये भी डेवलपमेंट की ओर जाने लगेगा और इसी को हम लोग स्प्रेड इफेक्ट के नाम से जानते हैं। अब हम लोग देखते हैं कि फोर स्टेजेस जो है Myrdal के मॉडल में वो क्या-क्या है। तो सबसे पहला जो स्टेज है वो है हमारा नो नो इंटीग्रेशन का। In this stage the location is distance placed. Integration in this stage not possible due to no fast way communication. देखिए यहाँ पर क्या होता है कि जो हमारा प्लेस रहता है यानी कि जो ग्रोथ सेंटर है उसको हम लोग बहुत ही दूर दूर में प्लेस्ड किया जाता है। यहाँ पर स्पेस कम है इसलिए आप लोग समझ लेना थोड़ा डिस्टेंस पे है ये, ठीक है। तो ये बहुत दूर दूर इसको प्लेस किया गया है, जिसकी वजह से क्या होता है कि हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि कम्युनिकेशन आपस में नहीं हो पाता है दो ग्रोथ सेंटर का बीच में, जिसकी वजह से क्या होता है नो इंटीग्रेशन हम लोग को देखने को मिलता है, यानी कि कोई कनेक्शन ही नहीं है। फर्स्ट स्टेज है ये Myrdal के मॉडल का, क्या है तो नो इंटीग्रेशन। सेकेंड स्टेप हम लोग देखते हैं तो डिफ्रेंशिएशन का। तो इस स्टेज में क्या होता है, अर्बन एरियाज जो है वो डेवलप करते हैं, वो स्प्रेड करते हैं और यहाँ पर backwash effect होता है। backwash effect क्या था याद कीजिए, मैंने बताया था अभी कि जैसे ग्रोथ सेंटर है यहाँ पर बीच में और जो सराउंडिंग एरियाज है तो जितने भी डायनेमिक एलिमेंट्स हैं जैसे हो गया रॉ मटेरियल्स हो गया हमारा, वाटर सप्लाई हो गया, जितने भी एलिमेंट्स हैं वो मूव करते हैं कहाँ की ओर, तो ग्रोथ सेंटर की ओर। इसको हम लोग बोलते हैं backwash effect. तो यहाँ पर इसकी वजह से क्या होता है, अर्बन एरियाज में डेवलपमेंट देखने को मिलता है। तो सेकेंड स्टेज क्या था हमारा, डिफ्रेंशिएशन का। इसके बाद हम लोग जब थर्ड स्टेज के ऊपर मूव करते हैं तो वो है डिस्पर्शन का स्टेज। तो इस स्टेज में क्या होता है, spread effect started, development activities in periphery area take place. तो जैसे अब हम लोगों ने देखा backwash effect हुआ, तो इसके बाद नेक्स्ट स्टेज में है जो डिस्पर्शन का है, यहाँ पर क्या होता है, स्प्रेड इफेक्ट स्टार्ट होता है। तो अब लोग जैसे यहाँ पर आ गए हैं तो अब यहाँ से मूव करके आउटर एरिया यानी कि पेरीफेरी में वो लोग बसने लगते हैं और जो पेरीफेरी एरिया है वहाँ पर डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाता है। नेक्स्ट स्टेप है जो कि फोर्थ एंड लास्ट स्टेज है, वो है हमारा इंटीग्रेशन का। In this stage human settlement in big cities started declining due to declining resource base. Next stage जो है वो इंटीग्रेशन का है। इसमें क्या होता है कि जो ह्यूमन सेटलमेंट है बड़ी बड़ी सिटीज़ में वो डिक्लाइन करने लगता है क्योंकि रिसोर्स बेस जो है वो हमारा डिक्लाइन कर रहा है। तो ये चार स्टेज थे जो कि मृडाल ने अपने Theory में दिया हुआ है। देखिए जो मृडाल का फर्स्ट हमारा स्टेज था वो था नो इंटीग्रेशन का। इसमें जो सेंटर था वो डिस्टेंस पे प्लेस किया गया था। जैसे देखो यहाँ पर एक सेंटर ऐसे ही दिया है, इनके बीच में बहुत सारी दूरी है, है ना। इसकी वजह से क्या होता है, कम्युनिकेशन नहीं हो पाता है, इसकी वजह से इंटीग्रेशन भी नहीं हो पाता है। वहीं जब हम लोग नेक्स्ट स्टेप में मूव करते हैं, यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि फोर्थ स्टेज आते आते जो इंटीग्रेशन है पेरीफेरी एरिया में हर किसी से हो रहा है, यानी कि सारे ही सेंटर आपस में इंटर रिलेटेड हो गए हैं और सभी आपस में कम्युनिकेट भी कर रहे हैं और इसकी वजह से सारा ही जो एरिया है, चाहे वो कोर हुआ यानी कि ग्रोथ सेंटर हुआ या पेरीफेरी का एरिया हुआ, सब कोई डेवलप कर रहे हैं। यही था Theory Myrdal में। I hope आप लोगों को सारे कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और Comment कर दीजिएगा और ऐसे ही वीडियोस के लिए चैनल को subscribe कर दीजिएगा। Thank you so much.